Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brain, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। और इसी फ्री एजुकेशन के सिलसिले में Magnet Brains पे आप पीछे देख सकते हैं क्लास 11th और 12th के लिए साइंस स्ट्रीम की सबसे बेस्ट टीम, जहां पे आपके लिए फिजिक्स, Chemistry, मैथ्स और बायोलॉजी के लिए एक से एक टीचर है जो कि 100% क्वालिटी और एकदम बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि आप नीट और जेई में तहलका मचा सके और स्कूल में भी तहलका मचा सके। और अगर इसी तहलके को मचाना है तो उसके लिए आज मैं आप लोगों के सामने क्या लेके आया हूं बेटा, जैसे कि अपन क्लास 12th में पिछली लेक्चर में बात कर रहे थे कोऑर्डिनेशन Chemistry के बारे में, कोऑर्डिनेशन Chemistry के बारे में हम बात कर रहे थे या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में बात कर रहे थे या कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स के बारे में बात कर रहे थे, तो उसमें हमने बात करी थी आइसोमेरिज्म के बारे में। आइसोमेरिज्म से जो क्वेश्चन होते हैं नीट और जेई में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं बेटा, तो उसके लिए आइसोमेरिज्म का एक मैं शॉर्ट लेक्चर लेके आया हूं। मैं एक्चुअली डिटेल में सब कुछ बता चुका हूं, लेकिन 5 या 10 मिनट में आइसोमेरिज्म को कैसे याद करें ताकि आप नीट और जेई में तहलका मचा सकें, स्कूल एग्जाम में तहलका मचा सकें, उसके लिए एक बेस्ट मेथड और शॉर्ट ट्रिक्स के साथ मैं कॉन्सेप्ट लेके आया हूं। वो कॉन्सेप्ट क्या है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले भैया आइसोमेरिज्म क्या थी, हमने बताया था कि आइसोमेरिज्म भैया कोई भी कंपाउंड है, कोई भी कंपाउंड है जो दो अलग-अलग केमिकल स्ट्रक्चर्स बना रहा है, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन अलग-अलग केमिकल स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में पाया जा रहा है, ठीक है, उसे हम कहते हैं कि वो क्या दिखा रहे हैं, आइसोमेरिज्म दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं, आइसोमेरिज्म दिखा रहे हैं। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम लेकिन स्ट्रक्चर अलग-अलग बता रहा है या एटम की अरेंजमेंट अलग-अलग है, वो क्या दिखाते हैं, आइसोमेरिज्म दिखाते हैं। चलिए बात करते हैं आइसोमेरिज्म को एकदम शॉर्ट में कैसे जाने। तो हमने बात करी थी आइसोमेरिज्म, ठीक है, ध्यान देना Flow Chart है पूरा आइसोमेरिज्म का, flow chart of isomerism. Isomerism हम दो टाइप की देख रहे थे, बताइए कौन कौन सी भैया, डिटेल में सब देख चुके थे, इसको समझते हुए चलना, आप मेरा डिटेल लेक्चर देख सकते हैं। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म और स्टीरियो आइसोमेरिज्म। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म जो होती है मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट, तो structural isomerism, molecular formula same लेकिन एटम का थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट अलग अलग, तो स्टीरियो आइसोमेरिज्म। चलिए ठीक है, अब अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं बेटा किसके बारे में, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म के बारे में, तो समझना स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में मैंने बताया था ये कितने टाइप की हमको यहां पे पढ़ना है, पांच टाइप की। पहला आयोनाइजेशन पढ़ेंगे, दूसरा हाइड्रेशन या सॉल्वेशन पढ़ेंगे, तीसरा कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म पढ़ेंगे, चौथा लिंकेज आइसोमेरिज्म पढ़ेंगे और पांचवा अपन क्या पढ़ लेंगे, पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म। चलो आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म को कैसे याद रखें, याद रखना कौन कहता है इनऑर्गेनिक Chemistry याद नहीं होती, अनुराग सर जो तरीके बता रहे हैं एक बार में चीजें याद हो जाएंगी। आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म को आपको याद रखना है, तो सेम कैसे याद रखना है इसको, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम, दो कंपाउंड हैं देखना, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट आयन दे रहे हो, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो दो कंपाउंड का लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट आयन दे, तो वो होगी अपनी आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म। फॉर एग्जांपल देखना, देखना आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। याद रखने का शॉर्ट ट्रिक क्या है, जब भी आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म आपको फाइंड करना हो आप डिफरेंट डिफरेंट आयन देख लो। जैसे मेरे पास है C R N H three whole five ठीक है, इधर लिखा है SO4 और इधर लिखा है Br, इधर लिखा है Br। समझना ये किसके साथ आइसोमेरिज्म शो करेगा, ये किसके साथ आइसोमेरिज्म शो करेगा, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम दिखेगा, सेम दिखेगा, ठीक है। देखना जी, C R N H three whole five, N H three whole five, इधर बी आर और बाहर चला गया S O four, S O four, ध्यान देना SO4। अब क्या होगा, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला दिख रहा है, लेकिन ये बी आर निगेटिव आयन बाहर देगा और ये S O four negative minus two ion बाहर देगा, माइनस टू आयन बाहर देगा। तो हमें क्या समझ आया, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म को कैसे पहचानना है भैया, ठीक है, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म को कैसे पहचानना है भैया। आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म क्या होती है, जो डिफरेंट डिफरेंट आयन दे, जो क्या दे, डिफरेंट डिफरेंट आयन दे। चलो भाई, अगर आपको हाइड्रेशन या सॉल्वेशन आइसोमेरिज्म को फाइंड करना है तो इसमें water as a ligand present होता है। वाटर क्या होता है, एज अ लिगेंड प्रेजेंट होता है। फॉर एग्जांपल देखो, फॉर एग्जांपल देखते चलना, अगर आपके पास C O H two O whole six, sorry whole six dot C L three ये फॉर्मूला देखने मिले। अब क्या हो, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर चले जाए और कोऑर्डिनेशन नंबर को बैलेंस करने के लिए Cl अंदर आ जाए, तो आपका क्या बन जाएगा, आपका क्या बन जाएगा, C O H two O whole five, इधर आ गया Cl, इधर हो गया सी एल टू और डॉट एच टू ओ, सेम ऐसे ही। फिर क्या होगा कि भैया आपका वापस एक Cl अंदर आ जाए और वाटर का मॉलिक्यूल बाहर चला जाए, ये क्या शो करेगा भैया, अपनी हाइड्रेशन या सॉल्वेशन आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो हाइड्रेशन या सॉल्वेशन आइसोमेरिज्म को पहचानने का बेस्ट तरीका क्या है बेटा, इसको पहचानने के लिए सर हमें वाटर एज अ लिगेंड पता होना चाहिए। अगर वाटर एज अ लिगेंड दिख रहा है और वाटर का मॉलिक्यूल बाहर जा रहा है और बाहर का कोई लिगेंड अंदर आ रहा है, तो उसमें हमें हाइड्रेशन या सॉल्वेशन आइसोमेरिज्म देखने मिलेगी। क्या देखने मिलेगी, हाइड्रेशन या सॉल्वेशन आइसोमेरिज्म देखने मिलेगी। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। तीसरी हम बात करते हैं कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म के बारे में। समझना, इसको पहचानने का तरीका है दो डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेशन स्फीयर होने चाहिए। बोलो क्या होने चाहिए, दो डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेशन स्फीयर होने चाहिए, सबसे पहली बात, ठीक है, एक कैटायनिक और एक anionic coordination sphere. For example मैंने बोल दिया मेरे पास है C R N H three whole six, N H three whole six, ठीक है, इस पे लिखा हुआ है प्लस थ्री, और मेरे पास है C O C O C N whole six और इस पे लिखा हुआ है माइनस थ्री। दो अलग अलग कोऑर्डिनेशन स्फीयर जब भी आपको देखने मिले और लिगेंड का ट्रांसफर, इसका ट्रांसफर इधर कर दो और इसको इधर पहुंचा दो, इसको इधर पहुंचा दो, तो बहुत सारे जो आइसोमर आएंगे वो हमें बताएंगे कि भैया कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म पाई जा रही है। अगर दो अलग अलग कोऑर्डिनेशन स्फीयर पाए जा रहे हैं बेटा, तो हम कौन सी आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है बोलेंगे, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म प्रेजेंट है बोलेंगे। क्या बोला बेटा मैंने, सबसे पहले आयोनाइजेशन डिफरेंट डिफरेंट आयन दे, दूसरा हमने बोला सॉल्वेशन या हाइड्रेशन आइसोमेरिज्म जिसमें वाटर एज अ लिगेंड होने चाहिए, तीसरा मैंने क्या बोला, अलग अलग अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर प्रेजेंट है तो कौन सी आइसोमेरिज्म प्रेजेंट होगी, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म प्रेजेंट होगी। कौन सी आइसोमेरिज्म प्रेजेंट होगी, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म प्रेजेंट होगी। ठीक है, यही तो याद करने के शॉर्ट ट्रिक्स हैं, यही तो याद करने के शॉर्ट ट्रिक्स हैं कि आयोन कभी भी आइसोमेरिज्म पहचानने बोले तो हम पहचाने कैसे, क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं नीट और जेई में। ठीक है सर, अब समझना, अब समझना, अगर मैं बात करूं लिंकेज आइसोमेरिज्म की, किसकी बात करूं बेटा मैं? Linkage isomerism. लिंकेज आइसोमेरिज्म को पहचानने का तरीका, ये सब अनुराग बघेल के एक छोटे छोटे टोटके हैं, ठीक है, एक छोटी छोटी चीजें। लिंकेज आइसोमेरिज्म को पहचानना है तो आपका एम्बीडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट होना चाहिए। एम्बीडेंटेड लिगेंड क्या होते हैं? ऐसे लिगेंड जो दो अलग अलग पॉसिबल तरीके से जुड़ सकते हैं, उसे हम कहते हैं एम्बीडेंटेड लिगेंड। या तो NO2, या तो NO2, ठीक है, NO2 N से जुड़ा है या ONO, O से जुड़ा हुआ है, ये एम्बीडेंटेड लिगेंड है। SCN, SCN या NCS, NCS ये एम्बीडेंटेड लिगेंड है, या CNO, CNO और OCN, OCN ये एम्बीडेंटेड लिगेंड है। ये लिगेंड दो अलग-अलग पॉसिबल प्लान में जुड़ सकते हैं और अगर ये प्रेजेंट है, अगर ये प्रेजेंट है, for example C R H two O या सी ओ लिख दो, C O H two O whole five, H two O whole five, N O two, N O two, या मैं लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं C O, C O H two O, या एच टू की जगह एन एच थ्री कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एन एच थ्री कर देता हूं, N H three whole five N O two, और मैंने लिख दिया यहाँ पे N H three, N H three whole five O N O. ऐसा कोई भी, जस्ट फॉर एग्जांपल समझना, ऐसे कोई भी दो कॉम्प्लेक्स जिसमें एम्बीडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट है और दो अलग-अलग पॉसिबल तरीके से जुड़ रहे हैं, तो हमेशा लिंकेज आइसोमेरिज्म शो करेगा। क्या शो करेगा? लिंकेज आइसोमेरिज्म शो करेगा। ठीक है सर, हमें आयोनाइजेशन पहचानना आ गया, हाइड्रेशन पहचानना आ गया, कोऑर्डिनेशन पहचानना आ गया, लिंकेज पहचानना आ गया। अब हमेशा याद रखना, पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म अपने एनसीईआरटी में नहीं दी हुई है, लेकिन हमेशा याद रखना इसको अगर आपको पहचानना है, इसमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम नहीं दिखेगा आपको, लेकिन ratio of metal and ligand आपको हमेशा सेम देखने मिलेगा। Ratio of metal and ligand हमेशा सेम देखने मिलेगा। इस तरीके से आप स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में पांचों आइसोमेरिज्म की पहचान कर सकते हैं, पांचों आइसोमेरिज्म की पहचान कर सकते हैं। बोलो मेरे साथ साथ, आयोनाइजेशन है डिफरेंट आयन, हाइड्रेशन है water as a ligand, coordination है दो डिफरेंट कोऑर्डिनेशन स्फीयर, एक कैटायनिक और एक एनायनिक, ठीक है। लिंकेज आइसोमेरिज्म है एम्बीडेंटेड लिगेंड होना चाहिए, पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म है ratio of metal and ligand should be same. ये आपका तरीका है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म को पहचानने का। किसको पहचानने का? स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म को पहचानने का। क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो कहानी को आगे बढ़ाता हूं और अपने शब्दों में नई कहानी को सुनाता हूं, अपने शब्दों में नई कहानी को सुनाता हूं। समझिएगा जी, समझिएगा जी, देखिएगा, देखिएगा। अगर देख लिया तो मैं कहानी को आगे बढ़ा के नई कहानी समझाता हूं। प्लीज नोट डाउन कर लो। कोई भी बच्चा तहलके के साथ, अनुराग सर के साथ पढ़े हो, तहलके के साथ कॉन्सेप्ट को सॉल्व करे, अपना एक ही मोटिव है भैया, अपना एक ही मोटिव है भैया। चलिए जी, नेक्स्ट कहानी जो कि मुझे है सुनानी। अब बात करते हैं अपन आइसोमेरिज्म में स्टीरियो आइसोमेरिज्म को कैसे पहचाने। स्टीरियो आइसोमेरिज्म में हमें देखना है ज्योमेट्रिकल, जिसे अपन सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म भी कहते हैं, और दूसरी अपने को देखना है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में। किसके बारे में देखना है अपने को? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में देखना है। ज्योमेट्रिकल या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म में क्या देखना है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में क्या देखना है, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। देखिएगा कैसे समझें। सबसे पहले ज्योमेट्रिकल को उठा लें, चलिए जी, ज्योमेट्रिकल जिसे हम एक और नाम भी देते हैं, सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म भी नाम देते हैं। अगर आपको लगता है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, कोई भी आइसोमेरिज्म पढ़ना टफ है तो कोई दिक्कत नहीं, कोई डरने की बात नहीं, अनुराग सर से आप पढ़ रहे हैं, तहलके के साथ पढ़ेंगे। ज्योमेट्रिकल या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म में हम दो टाइप के कॉम्प्लेक्स में देखते हैं, एक देखते हैं स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में, एक देखते हैं ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में। हमेशा याद रखना टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स कभी भी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करते, ये चीज दिमाग में सेट कर डालो। एनसीईआरटी भी हमेशा ये बात कहती है, क्योंकि सारे एटम की आप डिस्टेंस देखोगे एक दूसरे से तो वो सेम होती है, तो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स कभी भी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करते। कौन शो करते हैं? स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स जैसे dsp2, जिनमें dsp2 hybridisation पाया जाता है, वो हमेशा आपकी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे, और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स आपकी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे। चलिए जी, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में भी कौन कौन, M A two B two type के। एम का मतलब क्या है? मेटल आयन। ए का मतलब क्या है? अलग टाइप का लिगेंड। बी का मतलब क्या है? अलग टाइप का लिगेंड। जैसे मैंने फॉर एग्जांपल ले लिया P T N H three whole twice C L whole twice, ठीक है, P T N H three whole twice C L whole twice, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आपको इसको देखना है, सिस ट्रांस क्यों कहते हैं? अगर कोई भी दो सेम लिगेंड, जैसे ये Cl है, ये Cl है, ये फिर हो गया अपना NH3 और ये क्या हो गया मेरे बच्चे अपना NH3। अगर कोई भी दो सेम लिगेंड, क्या बोल रहा हूं मैं, अगर कोई भी दो सेम लिगेंड आपके कितने डिग्री के एंगल पे पाए जा रहे हो, कोई भी दो सेम लिगेंड आपके कितने डिग्री के एंगल पे पाए जा रहे हो, कोई भी दो सेम लिगेंड अगर आपके 90 डिग्री के एंगल पे पाए जा रहे हो मेरे बच्चों, 90 डिग्री के एंगल पे पाए जा रहे हो, तो हमेशा सिस आइसोमर होता है। ये चीज थंब रूल और ये चीज और इस थंब रूल को अपने दिमाग में बैठा लो। अगर 90 डिग्री पे दो सेम आइसोमर, दो सेम आइसोमर, दो सेम आइसोमर, ठीक है, अगर 90 डिग्री पे है, 90 डिग्री पे है तो ये हमेशा सिस होता है, और अगर 180 डिग्री पे है तो भैया ये क्या होता है अपना ट्रांस होता है, ट्रांस होता है, ठीक है सर। दो सेम आइसोमर 90 पे है तो सिस, 180 पे है तो ट्रांस। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोला, फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोला ये मेरा पीटी है, एक मिनट, ये मेरा पीटी है, बोलो जी बोलो जी हाँ, ये सर मेरा NH3 है, बोलो जी बोलो जी हाँ, ये मेरा NH3 है, बोलो जी बोलो जी हाँ, ये मेरा Cl है, यस सर, ये मेरा Cl है, ये मेरा Cl है। अब लॉजिक समझिएगा, अब लॉजिक समझिएगा, अब लॉजिक समझिएगा, अब लॉजिक समझिएगा। अगर दो सेम लिगेंड 180 डिग्री पे आ जाए तो ये अपना ट्रांस होता है। लेकिन मजेदार बात क्या है, P T N H three whole twice C L whole twice का अगर आप सिस आइसोमर देखेंगे, सिस आइसोमर देखेंगे, उसे हम नाम देते हैं सिस प्लेटिन। सिस प्लेटिन इसका यूज एंटी कैंसर एजेंट के तौर पे किया जाता है। ये एम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है। मैंने आपसे पहले ही कहा कि मैं आइसोमेरिज्म का एक ऐसा लेक्चर लेके आया हूं जिसमें मैं हर चीज को फ्लो चार्ट के फॉर्म में समझाने जा रहा हूं, और फ्लो चार्ट के फॉर्म में समझाने जा रहा हूं तो मैं उन सारे कॉन्सेप्ट को फर्निश कर दूंगा ताकि आप एकदम तहलका मचा सकें, ठीक है। चलो दूसरा, अगर M A B C D type का कंपाउंड है, M A B C D type का कंपाउंड है, मतलब चार अलग अलग लिगेंड प्रेजेंट हो, तो वो भी इस, ऐसे स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स जिसमें चार अलग अलग टाइप के लिगेंड प्रेजेंट हो, तो वो भी क्या शो करते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करते हैं। और याद रखना इसमें टोटल तीन आइसोमर बनते हैं। कितने आइसोमर बनते हैं टोटल?
थ्री आइसोमर बनते हैं। एक की पोजीशन फिक्स करना पड़ता है, ठीक है, बाकी तीन को रोटेट करना पड़ता है, तो आपको तीन आइसोमर देखने मिलते हैं। M A to B C मतलब एम, अ, दो सेम लिगेंड, बाकी दो डिफरेंट लिगेंड, जैसे P T N H three whole twice, N H three whole twice, C L और बी आर। ये क्या शो करेगा, ये क्या शो करेगा, ये भी अपनी क्या शो करेगा भैया, अपनी ज्योमेट्रिकल या सिस ट्रांस Isomerism शो करेगा। और M bidentate whole twice, monodentate whole twice, oh sorry, ये यहाँ पे होना चाहिए था लास्ट में, M bidentate whole twice, sorry ये होना चाहिए था, एम बाइडेंटेट होल ट्वाइस होना चाहिए था। अगर एम बाइडेंटेट होल ट्वाइस देखने मिल रहा है, ये भी अपना क्या शो करेगा, ये भी अपना क्या शो करेगा भैया, ज्योमेट्रिकल या सिस ट्रांस Isomerism शो करेगा। फॉर एग्जांपल बाइडेंटेट में मैं बात कर लूं ग्लाइसिनेटो लिगेंड के बारे में, ग्लाइसिनेटो लिगेंड के बारे में बात कर लूं, ठीक है, ग्लाइसिनेटो क्या होता है, N H two C H two C O O negative, ठीक है, बोलो जी हाँ, C U N H two C H two C O O negative, N H two C H two C O negative, ये ग्लाइसिनेटो लिगेंड है। ग्लाइसिनेटो इज अ बाइडेंटेट, जिसमें ये भी डोनर एटम है और ये भी निगेटिव डोनर एटम है, और इधर मैंने बोल जोड़ दिए N H two, N H two, C H two, C H two, C O, C O, O negative, ठीक है। अब देखिए ये दोनों अगर एक डायरेक्शन में दिख रहे हैं तो ये सिस आइसोमर, और इसको उठा के इधर कर दूंगा तो ट्रांस आइसोमर। तो जल्दी बताइए, हम बात कर रहे थे ज्योमेट्रिकल Isomerism की, ज्योमेट्रिकल Isomerism में हम बात कर रहे हैं भैया किसके बारे में, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में। तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में एम, हमने पहले देखा M A two B two, A two B C, A B C D और एम बाइडेंटेट होल ट्वाइस, ये सारे के सारे आपकी ज्योमेट्रिकल Isomerism दिखाते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स पे आऊं, किस पे आऊं, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स पे आऊं, तो सबसे पहले M A two B four वाला, M A two B four वाला, ठीक है, M A two B four वाले को आप देखेंगे तो ये ज्योमेट्रिकल Isomerism दिखाता है और इसके टोटल पंद्रह आइसोमर बनते हैं। मैंने जो डिटेल लेक्चर बताया उसका निष्कर्ष है पंद्रह आइसोमर बनते हैं, जिसमें बारह सिस अरेंजमेंट देखने मिलती है और तीन ट्रांस अरेंजमेंट देखने मिलती है, ठीक है sir. M A three B three याद रखना, इसमें हम सिस और ट्रांस नहीं बोलते हैं, इसमें हम बोलते हैं फेक, मतलब फेशियल, फेशियल बहुत इंपॉर्टेंट कहानी, मर मतलब मैरी डायोनल, मर मतलब मैरी डायोनल, मैरी डायोनल, डायोनल, ठीक है। अगर तीन सेम लिगेंड, तीन सेम लिगेंड है, 90 90 90 पे हो, तीन सेम लिगेंड 90 90 90 पे हो तो हम बोलेंगे फेक, और अगर तीन सेम लिगेंड 90 90 180 पे हो, 90 90 180 पे हो तो उसे हम बोलेंगे मर। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। और M bidentate whole twice, monodentate whole twice, जैसे आप C O N H three whole twice बोल सकते हैं और ई एन होल ट्वाइस बोल सकते हैं। ये क्या शो करेगा, ये क्या शो करेगा अपनी भैया, ये सारे के सारे अपनी क्या शो करेंगे, ज्योमेट्रिकल Isomerism शो करेंगे, ठीक है। तो ज्योमेट्रिकल Isomerism हमें किसमें देखने मिलती है, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में। स्क्वायर प्लेनर वाले कौन से दिखाते हैं ये अपन ने देख लिया, ऑक्टाहेड्रल वाले कौन से दिखाते हैं ये अपन ने देख लिया, और कहानी को एकदम सिंपल तरीके से अपन ने कंप्लीट कर दिया। आपको याद रखने के तरीके <coughs> तरीके हैं, आप कैसे भी याद कर सकते हैं। बोलो क्लियर हो गया? प्लीज इसको आप Flow Chart बना लीजिए। मैंने आपसे हमेशा कहा है कि मैं चीजों को हमेशा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूं और मैं हमेशा सिंप्लीफाई करके आपके सामने रख भी रहा हूं। बोलो क्लियर है? अब देखिएगा कहानी को आगे बढ़ाऊं तो, अब देखिएगा कहानी को आगे बढ़ाऊं तो देखना, ठीक है। अब हम बात करते हैं ऑप्टिकल Isomerism की, ठीक है। किसकी बात करते हैं? ऑप्टिकल Isomerism की। जो ऑप्टिकल Isomerism कभी भी कंपाउंड वो दिखाते हैं जो कि एसिमेट्रिक हो या जिनके पास किरैल सेंटर प्रेजेंट हो, ठीक है। एसिमेट्रिक का मतलब क्या है? Cap should be absent. Sir ये कैप क्या है? कैप क्या है सर? कैप सी मतलब सेंटर ऑफ सिमेट्री भी नहीं होनी चाहिए, सेंटर ऑफ सिमेट्री भी नहीं होनी चाहिए। ए मतलब एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी नहीं होनी चाहिए, और पी मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं होनी चाहिए, प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं होनी चाहिए। कोई भी सिमेट्री नहीं होनी चाहिए, तभी कोई कंपाउंड क्या शो करेगा? आपकी ऑप्टिकल Isomerism शो करेगा। या कंपाउंड कैसा होना चाहिए? एक किरैल होना चाहिए, ओह सॉरी किरैल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? किरैल होना चाहिए। कोई भी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स, कोई भी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स जिसमें चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हो, टेट्राहेड्रल मतलब जो sp3 hybridisation दिखाता है, जिसमें चार अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हों। फॉर एग्जाम्पल मैंने कोई सेंट्रल मेटल ले ली, उसमें ए बी सी डी, ये कंपाउंड हो जाएगा एसिमेट्रिक और ये शो करेगा ऑप्टिकल Isomerism. क्या शो करेगा? ऑप्टिकल Isomerism शो करेगा, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करूं जिसमें छह अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, मैंने एक मेटल ले ली, मेटल ले ली भैया, ये देखो ये मेरा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स, ये A B C D E और ये एफ। कोई भी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स क्या शो करेगा मेरे बच्चे? क्या शो करेगा? जिसमें छह अलग अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं वो शो करेगा अपनी ऑप्टिकल Isomerism. ऐसा कोई भी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जो कि bidentate whole twice, monodentate whole twice हो, उसका सिस आइसोमर, उसका सिर्फ सिस आइसोमर, उसका सिर्फ सिस आइसोमर, जैसे मैं बोल दूं कि मेरे पास है मान लीजिए C O, C O N H three whole twice, N H three whole twice, E N ethylene diamine whole twice. इसका अगर मैंने सिस आइसोमर देखा, सिस आइसोमर देखा, सिस आइसोमर मतलब दो सेम लेकर 90 पर, ये देखो ये, ठीक है, ये और ये मैंने देख लिया, ये, ये मेरा सिस आइसोमर, और यहां मैंने जोड़ दिया क्या, यहां मैंने जोड़ दिया एन एच थ्री, यहां मैंने जोड़ दिया एन एच थ्री, ठीक है। ये क्या शो करेगा, ये क्या शो करेगा सर? ये ऑप्टिकल Isomerism शो करेगा। और ऐसा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जिसमें कोई मेटल है और बाइडेंटेट जुड़े हुए हों तीन, फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया C O E N whole thrice, C O E N whole thrice, हमेशा ऑप्टिकल Isomerism शो करेगा। बस ये चार पॉइंट याद रखिए, आप तहलका मचा सकते हैं कि भैया कोई टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स चार अलग ग्रुप जुड़े हों, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स छह अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, ऑक्टाहेड्रल में M bidentate whole twice, monodentate whole twice, अभी अपन ने देखा था ना, उसका सिस आइसोमर शो करेगा, कोई भी इसमें सिमेट्री नहीं पाई जाती है। और octahedral complex M bidentate whole thrice जिसमें कोई मेटल है और तीन अलग अलग डिफरेंट टाइप के आपके कोई मेटल है और कोई बाइडेंटेट जुड़े हैं, वो सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं, वो हमेशा क्या शो करेंगे, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे। ये थी कहानी कि हम आइसोमेरिज्म को फ्लो चार्ट के फॉर्म में कैसे याद कर सकते हैं। आइसोमेरिज्म का अगर अपने को एंड टाइम पे रिवीजन करना है तो उसे हम कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, इस कहानी को मैंने आप लोगों को समझाया है। प्लीज़ आइए नोट डाउन करिए, प्लीज़ नोट डाउन कर लिया तो मैं आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को, समझिएगा समझिएगा, ठीक है। तो ये कहानी कंप्लीट हुई। अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या अगर आपने मेरा आइसोमेरिज्म का लेक्चर डिटेल में पढ़ा है, देखो मैं नीचे समझना, मैं नीचे आइसोमेरिज्म का डिटेल लेक्चर डाल दूंगा, उसके बाद इस लेक्चर को देखिएगा, आप एकदम तहलका मचा देंगे बेटा। अगर आप नीट और जेई के एस्पायरेंट हैं तो आप कोई भी बुक आप पकड़ के देखिए, ठीक है, आपको आइसोमेरिज्म बनेगी। अभी तो मेरी हंड्रेड एमसीक्यू की सीरीज आना बाकी है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये जो हमारा फ्री एजुकेशन का मोटो है ना बेटा, इसे लोगों तक शेयर करिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये मेरा छोटा सा लेक्चर था, मिलूंगा अगले लेक्चर में नई कहानी, नए जोश और नए जुनून के साथ। तब तक बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you so much.